हाल में ही आप लोगों ने देखा होगा कि पश्चिम बंगाल में आपकी राज्य विधान परिषद के लिए प्रस्ताव पारित हो चुका है और प्रस्ताव पास होना भी था, क्योंकि आप जानते हैं कि ममता बनर्जी के पास काफ़ी अच्छा बहुमत है। और आपको बता दूं कि राज्य विधान परिषद हो या फिर विधानसभा हो या फिर आप देखिए राज्यसभा हो लोकसभा हो, इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं। एक बहुत अच्छा क्वेश्चंस बना था कुछ समय पहले, आपने देखा होगा यूपी PCS में कि ऐसा कौन सा सदन है जिसे जो स्थायी सदन है लेकिन उसे खत्म किया जा सकता है। तो आप जानते हैं कि कई राज्यों ने राज्य विधान परिषद को खत्म भी किया है, कई ने गठन भी किया है, लेकिन राज्यसभा आप जानते हैं कि स्थायी सदन है, उसका कभी विघटन नहीं होता है। ठीक है, उसी तरह आपका विधान परिषद भी स्थायी गठन, स्थायी सदन है, लेकिन आप देखते हैं कि इसका इसे खत्म भी किया जा सकता है, अगर किसी राज्य में नहीं है तो वहां बनाया भी जा सकता है। ठीक है, और कई राज्यों में आप देखते हैं, उत्तर प्रदेश में देख लीजिए विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। वहीं आप लोग एमपी में देख लीजिए, केवल विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है। समझ रहे हैं? और आप समझिए कि विधान परिषद का मुझे लगता है कि ज्यादा महत्व इसलिए होता है, उद्देश्य इसका इसलिए होता है कि राजनीतिक महत्वाकांक्षा साधने के लिए। आप समझिए कि आप सभी लोगों को विधायक नहीं बना सकते हैं, या फिर आपका कोई कोई नेता हार गया चुनाव, उसे आप लोगों को मंत्री बनाना है या मुख्यमंत्री बनाना है, तो आप लोग विधान परिषद के जरिए भेज देते हैं। इसका अच्छा उदाहरण आप लोग देख सकते हैं बिहार में। आप लोग देखिए, बिहार में नीतीश कुमार विधानसभा से चुनाव नहीं लड़ते हैं, वो विधान परिषद विधान परिषद के जरिए मुख्यमंत्री बन जाते हैं। अगर आप सोचिए पश्चिम बंगाल में होता तो ममता बनर्जी को एक सीट खाली नहीं करवानी पड़ती, वो भी विधान परिषद के जरिए मुख्यमंत्री बन जाती है, क्योंकि वो विधायक का चुनाव हार गई है। और इसी तरह आप लोग केंद्र में देख लीजिए कि आपका जो राज्यसभा है, इसमें आप देखते हैं कि कोई नेता हार जाता है तो उसे चुनाव भेज, मतलब उसके जरिए भेज दिया जाता है। अब सिंधिया को ले लीजिए आप लोग, ज्योतिरादित्य सिंधिया को, वो एमपी से लोकसभा चुनाव हारे थे, लेकिन आपने देखा है बीजेपी उन्होंने ज्वाइन की, कांग्रेस की सरकार गिराई थी, तो उसका इनाम उन्हें देखिए राज्यसभा के रूप में मिला था। फिर आपने देखा है कि आप उन्हें मंत्री भी बना दिया गया है। तो ये सभी राजनीतिक मुझे लगता है घटनाक्रम ज़्यादा देखा जाता है इसमें। और आप लोगों को एक और बात बता दूं देखिए, अगर आप किसी भी सदन के सदस्य नहीं हैं तब भी आप मंत्री भी बन सकते हैं और प्रधानमंत्री भी बन सकते हैं। राज्य में आप लोग मंत्री भी बन सकते हैं, मुख्यमंत्री भी बन सकते हैं, लेकिन छः महीने के अंदर आपको सदस्य बनना होगा। केंद्र में अगर आप मंत्री प्रधानमंत्री बनते हैं तो आप लोगों को छः महीने के अंदर या तो लोकसभा या राज्यसभा से, यही अगर राज्य की बात करें तो या विधानसभा से या विधान परिषद से। ठीक है, ये आप लोग देखिएगा। चलिए इसके बारे में एक हम लोग नज़र डाल लेते हैं फिलहाल राज्य विधान परिषद के बारे में, इसका गठन कैसे होता है, किन किन राज्यों में अभी देखने को मिलती है, और भी क्या पॉइंट है इसके बारे में, कैसे इनका चुनाव होता है वो भी देख लेते हैं। हाल ही में पश्चिम बंगाल में आपने देखा है, एक बार सबसे पहले आप लोग पश्चिम बंगाल को जरूर देख लीजिए। ये है हमारा प्यारा भारत, इसमें आप देखेंगे एशिया में आपको देखने को मिलेगा। और पड़ोसी उन देशों की बात करें तो यहाँ आपको श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, नेपाल, ऊपर चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। यहाँ आप देखेंगे ये है आपका पश्चिम बंगाल। ठीक है, यहाँ आपको अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा होगा, यहाँ आप लोग देखिए इसकी राजधानी कोलकाता है। ठीक है, और इसके बारे में अगर हम कुछ और पॉइंट बताएं आपको, क्योंकि आप देखते हैं कई बार इससे क्वेश्चंस भी पूछ लेता है आपका। देखिए बांग्लादेश से इसकी सीमा लगती है, आपको मालूम होना चाहिए कि पश्चिम बंगाल की सीमा बांग्लादेश से भी लगती है, भूटान से भी लगती है और नेपाल से भी लगती है, यानी कि तीन देशों से लगती है पश्चिम बंगाल की सीमा। वहीं अगर हम लोग राज्यों की बात करें तो उड़ीसा से लगती है, झारखंड, बिहार, सिक्किम और आप देखेंगे किससे, असम से। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। पश्चिम बंगाल को अगर आप करें कि राज्य का दर्जा कब मिला था, कब बना था राज्य, 26 जनवरी 1950 को, जिस दिन आप देखते हैं कि पूरी तरह से आपका संविधान लागू हुआ था। यहाँ लोकसभा सीटों की बात करें तो 42 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीटें 16 देखने को मिलेगी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आपको विधानसभा की बात करें तो दो सौ चौरानवे सीटें देखने को मिलेंगी। ठीक है, यदि पश्चिम बंगाल राज्य की विधानसभा द्वारा पारित प्रस्ताव को केंद्र की राज्यसभा और लोकसभा का समर्थन मिल जाएगा तो आप देखेंगे पश्चिम बंगाल राज्य में चौरानवे सदस्य वाली विधान परिषद का गठन हो जाएगा। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इससे कम भी हो सकता है लेकिन ज़्यादा नहीं हो सकता है, क्योंकि आप जानते हैं कि कुल विधानसभा सीटों का एक तिहाई ही आपके विधान परिषद सदस्य बन सकते हैं। ठीक है, और पश्चिम बंगाल में पहले भी आपकी विधान परिषद हुआ करती थी, लेकिन आपने देखा होगा कि उन्नीस सौ उनहत्तर में इस राज्य में विधान परिषद को समाप्त कर दिया गया था। अगर हम लोग वर्तमान की बात करें, किन किन राज्यों में आपकी विधानसभा देखने को, माफ करिए विधान परिषद देखने को मिलेगी, तो आपकी बिहार में भी, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक, यानी कि छह राज्यों में आपको देखने को मिलेगी। आप जानते हैं जम्मू कश्मीर में भी थी, लेकिन जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, लद्दाख और आपका जम्मू कश्मीर, वहां से हटा दी गई है। ठीक है, अगर विधान परिषद की बात करें हम लोग तो राज्य विधानमंडल का दूसरा और उच्च सदन होता है आपका कौन सा? विधान परिषद। ठीक है, उच्च सदन या दूसरा, या विधानसभा से कम महत्वपूर्ण सदन है, यानी कि इसके पास विधानसभा जैसी शक्तियां नहीं होती हैं। राज्यसभा के समान भी एक स्थायी सदन है और राज्यपाल इसका विघटन नहीं कर सकता है, स्थायी सदन है। ठीक है, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत संसद को किसी राज्य में विधान परिषद को स्थापित या समाप्त करने का अधिकार दिया गया है। कई राज्यों में आप देखते हैं कि बनती रहती हैं और फिर खत्म होती रहती हैं, तो आर्टिकल एक सौ उनहत्तर को आपको याद रखना। इसके लिए आप देखेंगे उस राज्य विधानसभा द्वारा इस आशय का संकल्प अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत से और उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित किया जाना जरूरी है। ठीक है, और इस प्रकार आप देखेंगे विधान परिषद ऐसा सदन है जिसे समाप्त तो किया जा सकता है, विघटित नहीं किया जा सकता है। ये लाइन का क्वेश्चन कई बार बन चुका है। ठीक है, इसे समाप्त तो किया जा सकता है लेकिन विघटित नहीं किया जा सकता है। मूल संविधान में आप देखेंगे एक सौ अड़सठ जो आपका है, ये प्रावधान करता है कि कुछ अधिक संख्या वाले राज्य जैसे आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, पंजाब, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल विधानसभा विधानमंडल द्विसदनीय होगा, शेष राज्यों में एक सदनीय होगा। और मध्य प्रदेश को छोड़कर सभी राज्यों में समय समय पर विधान परिषद का गठन भी होता रहा है और बाद में कुछ राज्यों ने विधान परिषद को एक अनु, अनुपयोगी सदन मानते हुए इसे समाप्त भी कर दिया था। आंध्र प्रदेश में आपने सुना होगा कि कुछ समय पहले खत्म करने की बात की जा रही थी। संसद ने विधि द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर में पंजाब और पश्चिम बंगाल की, उन्नीस सौ पचासी में आंध्र प्रदेश और उन्नीस सौ छियासी में तमिलनाडु में विधान परिषद को समाप्त कर दिया था। सातवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा राज्यों के पुनर्गठन के समय मध्य प्रदेश में विधान परिषद का प्रावधान तो किया गया था, लेकिन गठन नहीं किया गया था। दो हज़ार सात में आप देखेंगे आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश में विधान परिषद को पुनः स्थापित किया गया था। और इसके बाद आपने देखा कि तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग करके दो हज़ार चौदह में राज्य बना था, तो वहां भी आपकी विधान परिषद थी। ठीक है, वर्तमान में आप देखेंगे जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त छह राज्यों में विधान परिषद का अस्तित्व है, जबकि शेष बाईस राज्यों में एक ही सदन है, केवल विधानसभा। विधान परिषद वाले राज्यों की बात करें बिहार, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर और तेलंगाना। देखिए जम्मू कश्मीर में अभी आप देखिए परिसीमन आयोग क्या करता है, बनाता है या नहीं बनाता है, अभी तो आपके नहीं है, अभी तो टोटल आप छह देखेंगे। ठीक है, जम्मू कश्मीर में आप देखेंगे दो हज़ार उन्नीस के पहले था, लेकिन तीन सौ सत्तर हटने के बाद आपने देखा है कि दो दो भागों में बंटने के बाद अभी यहाँ के बारे में चुनाव नहीं हुआ है, इसलिए कंप्लीट जानकारी भी नहीं है। विधान परिषद की अगर हम लोग गठन की बात करें तो संविधान का अनुच्छेद 171 विधान परिषद की रचना और गठन के बारे में कहता है और किसी राज्य में विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा यानी कि विधायकों की संख्या के कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती है। कम कितनी भी हो सकती है, अधिक नहीं हो सकती है। किंतु आप देखें कि किसी विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या किसी भी दशा में 40 से कम नहीं होनी चाहिए। 40 से कम और अधिक एक तिहाई से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और इसी तरह आप लोग विधानसभा में भी देखते हैं कि विधानसभा में 500 से अधिक नहीं होनी चाहिए, 60 से कम नहीं होनी चाहिए। लेकिन कई राज्य आपको देखने को मिलेंगे कि 60 से कम भी विधानसभा आपको विधानसभा सदस्य देखने को मिलेंगे। तो ये भी एक अपवाद कह लीजिए। याद रहे कि उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में सर्वाधिक संख्या है, 100 संख्या है। और उत्तर प्रदेश में देखिए चाहे लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, सभी सदस्यों की अधिक संख्या है। लोकसभा में 80 देखते हैं, राज्यसभा में 31 देखते हैं और आप विधानसभा में 403 के करीब देखते हैं। अनुच्छेद 171(3 के अनुसार विधानसभा के सदस्यों के का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है, इसे भी याद रखिए। विधान परिषद के सदस्यों का निर्धारण इस प्रकार होता है। एक तिहाई सदस्य आप देखेंगे सदस्य स्थानीय निकायों जैसे आपका नगर पालिका हो गया, जिला बोर्ड हो गया, इसके द्वारा चुने जाते हैं। एक बटे बारह सदस्य उन शिक्षकों द्वारा चुने जाते हैं जो राज्य के भीतर माध्यमिक विद्यालय या इससे उच्च शिक्षा संस्थाओं में कम से कम 3 वर्ष से शिक्षा में काम कर रहे हो, शिक्षण कार्य कर रहे हो, पढ़ा रहे हो, ठीक है। एक बटे बारह सदस्य ऐसे व्यक्तियों द्वारा चुने जाते हैं कम से कम 3 वर्ष से किसी विद्यालय से स्नातक हों या फिर संसद द्वारा निर्मित किसी विधि के द्वारा स्नातक के तुल्य माने लिए गए हों। अगर आप लोग स्नातक कर चुके हैं और 3 साल हो चुके हैं तो आप लोग भी इन सदस्यों को चुन सकते हैं। एक बटे तीन सदस्यों का चुनाव विधानसभा के सदस्यों द्वारा होता है और विधान परिषद के शेष सदस्य आप देखेंगे कुल सदस्यों संख्या के एक छठवां भाग राज्यपाल द्वारा ऐसे व्यक्तियों को मनोनीत किया जाता है जो साहित्य, विज्ञान, कला अथवा समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या फिर अनुभव रखते हों। राज्यपाल द्वारा नामित सदस्यों को किसी भी स्थिति में अदालत में चुनौती भी नहीं दी जा सकती है। साहित्य, विज्ञान, कला, समाज सेवा, सहकारिता आंदोलन, एक ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और विधान परिषद की अवधि की अगर हम बात करें तो विधान परिषद एक स्थायी सदन है। वहीं आप लोग देखिए विधानसभा तो 5 साल, हर 5 साल में आप देखते हैं चुनाव होता है, ठीक है। इसे कभी भंग नहीं किया जा सकता है। और इसके एक तिहाई सदस्य आप देखेंगे कि हर दूसरे वर्ष में इनका अवकाश समाप्त होता रहता है और नए आते रहते हैं, यानी कि एक तिहाई सदस्य हर 2 साल में हटते रहते हैं और नए जुड़ते रहते हैं, एक प्रक्रिया चलती रहती है। इसीलिए आप देखते हैं कि स्थायी सदन हो जाता है।
उनके स्थान पर उतने ही नए सदस्य आते रहते हैं। और इस पर आप देखेंगे प्रत्येक सदस्य छः वर्ष तक के विधान परिषद का सदस्य रहता है, यानी कि इनका कार्यकाल छः साल का होता है। जैसे आप मान लीजिए कि विधान परिषद के सदस्य बनते हैं तो छः साल तक आप लोग रहेंगे। यदि किसी सदस्य के त्यागपत्र या फिर उसकी डेथ हो जाती है, यानी कि मौत हो जाती है बीच में, तो किसी नए सदस्य को निर्वाचित या मनोनीत किया जाता है तो इसकी सदस्यता बची हुई अवधि के लिए ही होती है, छः वर्षों के लिए नहीं। उसका जो शेष टर्म रहेगा उसी के हिसाब से, क्योंकि कि याद रखिए कि इसमें एक पूरी नियमित प्रक्रिया चलती रहती है, वरना गड़बड़ा जाएगी, समझ रहे हैं। अगर हम लोग इनकी अर्हताओं की यानी कि योग्यताओं की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद 173 के अनुसार किसी व्यक्ति को विधान परिषद का सदस्य निर्वाचित होने के लिए क्या-क्या आवश्यक होना चाहिए। एक तो भारत का नागरिक होना चाहिए, तीस वर्ष की आयु उसे पूर्ण कर लेनी चाहिए, ऐसी अन्य अर्हता रखना जो संसद द्वारा निर्मित किसी विधि द्वारा विहित हो। अगर ये सभी योग्यताएं आपके पास हैं तो आप भी बन सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य उस राज्य की किसी विधानसभा के निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचक होना चाहिए और मनोनीत किए जाने वाले सदस्य को उस राज्य का निवासी होना चाहिए जिस विधान परिषद का वह सदस्य बनना चाहता है। और विधान परिषद के पदाधिकारियों की बात कर लेते हैं तो अनुच्छेद एक सौ बयासी के अनुसार विधान परिषद के दो प्रमुख पदाधिकारी होते हैं, एक तो सभापति, दूसरा उपसभापति। और आप जानते हैं कि राज्य जो राज्यसभा होता है इसमें भी आप देखते हैं सभापति, उपसभापति। एक पॉइंट और आपको बता देता हूं, राज्यसभा का जो सभापति होता है कौन होता है? उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है कि वो व्यक्ति कौन है जो उसका सभापति होता है, अध्यक्षता करता है, लेकिन उसका सदस्य नहीं होता है। तो याद रखिए सभापति राज्यसभा का उपराष्ट्रपति। और इन दोनों के चुनाव की बात करें, अगर सभापति उपसभापति विधान परिषद की बात कराऊं तो विधान परिषद अपने सदस्यों में से ही करता है। विधान परिषद में आप देखेंगे सभापति भी उनके ही सदस्य होते हैं, उपसभापति भी, और अपने भी जो सदस्य होते हैं उन्हीं का उन्हीं के द्वारा चुनाव किया जाता है। इनके अधिकार व कार्य वही होते हैं जो विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के होते हैं। ये पदाधिकारी तब तक अपने पद पर बने रहते हैं जब तक कि वे विधान परिषद के सदस्य रहते हैं, और वे एक दूसरे को त्यागपत्र भी दे सकते हैं, सभापति उपसभापति को, उपसभापति सभापति को, और सभापति अपना त्यागपत्र उपसभापति को, उपसभापति अपना त्यागपत्र सभापति को। सभापति उपसभापति को परिषद के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा पद से भी हटाया जा सकता है, परंतु ऐसा संकल्प तब तक प्रस्तावित नहीं किया जा सकता है जब तक कि उस संकल्प को प्रस्तावित करने वाले कम से कम चौदह दिन पूर्व सूचना सभापति उपसभापति को जिसे हटाना है ना दी जाए। यानी कि हटाने से पहले उन्हें चौदह दिन पहले सूचना दे, देनी होगी आपको। ये कहानी है आपकी विधान परिषद की।
समझ रहे हैं आप लोग? और आप सोचिए कि इनके पास धन विधेयक के मामले में ज़्यादा शक्ति नहीं रहती है और राज्यसभा से भी कम शक्ति आपको देखने को मिलेगी विधान परिषद के पास। तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति। अभी आप देख रहे हैं कि माना जा रहा है कि चुनाव आयोग चुनाव नहीं करवाएगा, क्योंकि आपने देखा है कोरोना महामारी चल रही है। अभी उत्तराखंड के सीएम ने कहा है इसी आधार पर इस्तीफा दे, दे दिया है, समझ रहे? तो कहा जा रहा है ममता बनर्जी का क्या होगा, समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि छः महीने तक वो मुख्यमंत्री रह सकती हैं, फिर उन्हें सदस्य बनना होगा। तो अब देखने आने वाले समय में मालूम चलेगा कि क्या होता है, ठीक है। लेकिन इन पॉइंटों को आप लोग याद रखिए, इनसे क्वेश्चंस बार बार पूछता है आपका।